नमस्कार स्वागते आपका डेली डाइरी नियूज में सुपर हिट फिल्म शोले 15 अगस्त 1975 को रिलीज हुई थी इसे आज 42 साल पूरे हो गए हैं अमिताब बच्चन, धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की स्टार कास्ट से सजी इस फिल्म की ओर शुरुवात में दर्शकों और समीक्षकों ने कोई ध्यान नहीं दिया था रमेश सिपिकी इस फिल्म पर उसी समय रिलीज हुई फिल्म जैसन तोशी मा भारी पड़ रही थी लेकिन दो हक्ते बाद फिल्म ने जो लोग प्यता हासिल की वो आजे चल कर अतिहासिक साबित हुई आज के सुपरस्टार अमिताब बच्चन और समय इंडस्ट्री में इतने आपरिचित थे कि समीक्षकों ने अपने रिव्यू में उनका नाम तक नहीं लिखा एक पुराने अंग्रेजी अकबार की कटिंग से ये बात साबित होती है एक अकबार के अनुसार उनमें लिखे रिव्यू में रिव्यूर में एक भी बार अमिताब बच्चन का जिक्र नहीं किया उन्हें या तो धरम का पोकिलर लिखा गया या फिर धरम का दोस्त जबकि फिल्मों में नए नए आए अमजद खान का जिक्र बखू भी किया गया था हलाकि उनकी बहतरी नादाकारी का कोई जिक्र नहीं था आज अमजद खान को विलन की सबसे दंदार भूमी का निभाने वाले आक्टर के रूप में याद किया जाता है आपको बता दें कि 1975 में अमिताब बच्चन से जादा स्टारडम धर्मेंदर का था है मवाले में भी खासी लोग गया थी